हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे उन फूलों के बारे में जिनको अक्टूबर महीने में लगाने से पूरी सर्दियों हमारे गार्डन में फूल ही फूल खिले रहते हैं। अमारलेस लिली के प्लांट को हम बल्ब से ग्रो करते हैं और इसके जो बल्ब हैं उनको अक्टूबर महीने में लगाया जाता है। अक्टूबर महीने में लगाने से मार्च अप्रैल तक इसमें फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो जाता है। इसके जो फ्लावर हैं वो फ्लावर स्टिक पे आते हैं और जो इसकी पत्तियाँ हैं उनके ऊपर फूल नहीं खिलते हैं। तो बल्ब से ग्रो होने वाला बहुत ही सुंदर फ्लावर प्लांट होता है। तो अक्टूबर महीने में हमें इसके बल्ब लगा देने चाहिए। सेकंड नंबर आता है डहलिया। डहलिया के जो फ्लावर प्लांट होते हैं उनको हम बीज से भी ग्रो कर सकते हैं। तो अक्टूबर महीने में हमें इसके बीज लगा देने चाहिए। वैसे तो डहलिया पूरा साल भर फूल देता रहता है, लेकिन इसको अगर बीज से लगाना हो तो अक्टूबर महीना बेस्ट रहता है। डहलिया के प्लांट के ऊपर कई रंगों के फूल खिलते हैं। रेड, येलो, पर्पल, वाइट और संतरी रंग के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। तो ये जो डहलिया का प्लांट होता है इसको हम बल्ब से भी ग्रो करते हैं, कटिंग से भी लगाते हैं और ये बीजों से भी आसानी से लग जाता है। तो अगर इसको बीजों से लगाना हो तो अक्टूबर महीने में हमें इसके बीज लगा देने चाहिए। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है अजेलिया। अजेलिया एक बहुत ही खूबसूरत से फूलों वाला प्लांट है। इस प्लांट के ऊपर कई रंगों के फूल आते हैं, सफ़ेद, गुलाबी, रेड कलर और बैंगनी कलर के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। इनकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। ये जो प्लांट है ये बीज से ग्रो होता है और 10 से 12 इंच के गमले में आसानी से लग जाता है। लो मेंटेनेंस प्लांट है, ज़्यादा धूप की ज़रूरत इस प्लांट को नहीं होती। तो अजेलिया के बीज भी हमें अक्टूबर महीने में लगा लेने चाहिए। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है पियोनी। पियोनी फ्लावर प्लांट के ऊपर कई रंगों के फूल खिलते हैं। रेड, गुलाबी, पीले, नीले, सफ़ेद कई रंगों के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। इनकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। अक्टूबर महीने में इनको बीज से ग्रो किया जाता है और इसका जो गमला है 10 से 12 इंच का होना चाहिए, उसमें ये जो फूल हैं आसानी से लग जाते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है लिली। लिली खास अक्टूबर में ही लगाई जाती है। अक्टूबर महीने में इसको बल्ब और बीज दोनों से ग्रो किया जाता है। इसके ऊपर कई रंगों के फूल आते हैं, गुलाबी, पीले, बैंगनी, सफ़ेद, रेड कलर के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं और बहुत ही खूबसूरत से फूल इस प्लांट के ऊपर होते हैं। तो अक्टूबर महीने में हमें लिली के बीज या फिर बल्ब लगा लेने चाहिए। लिली फ्लावर प्लांट के लिए 10 से 12 इंच का पॉट सफिशिएंट रहता है। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है पॉपी, जिसको कि हिंदी में खसखस भी कहा जाता है। इस प्लांट के ऊपर कई रंगों के फूल खिलते हैं और बहुत प्यारे फूल प्लांट के होते हैं। इसको बीज से ग्रो किया जाता है। गुलाबी, पीला, लाल और सफ़ेद और नारंगी रंग के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। इसके लिए भी 10 से 12 इंच का गमला सफिशिएंट रहता है।
नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है मैग्नोलिया। इसको हिंदी में चंपा भी कहा जाता है, चंपा का फूल। चंपा के फूल कई रंगों में आते हैं। गुलाबी रंग में इसके फूल होते हैं, पीले रंग में होते हैं, नीले और सफ़ेद रंग के फूल भी इस प्लांट के ऊपर आते हैं। लेकिन जो सफ़ेद रंग का फूल है बहुत फेमस है और बहुत प्यारा लगता है दिखने में। तो अक्टूबर महीने में हमें इसके बीज लगा लेने चाहिए और चंपा के फूल के लिए 10 से 12 इंच का गमला अच्छा रहता है। 10 के 12 इंच के गमले में ये प्लांट आसानी से लग जाता है। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है पेंसी। पेंसी बहुत ही खूबसूरत और खुशबूदार फूलों वाला प्लांट होता है। ये इतना आकर्षक होता है कि दूर से ही मन मोह लेता है। तो अक्टूबर महीने में हमें इसको बीज से लगाना चाहिए। बीज से लगाने के बाद ये 10 से 12 दिन में इसके जो बीज है वो जर्मिनेट हो जाते हैं और लगभग दो महीने के बाद इसमें फ्लावरिंग होना स्टार्ट हो जाती है। इसमें कई रंगों के फूल आते हैं, गुलाबी, पीले, नीले और सफ़ेद रंग के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। पर्पल कलर के फूल भी इस प्लांट के ऊपर आते हैं। जब तक पेंसी के बीज जर्मिनेट ना हो तब तक हमें इनको कम धूप वाली जगह पे रखना चाहिए। नेक्स्ट प्लांट है कलेंचो। कलेंचो एक बहुत ही खूबसूरत से फूलों वाला प्लांट होता है। इसके फूल बहुत खूबसूरत होते हैं और ये लो मेंटेनेंस प्लांट है। इसको कटिंग से भी लगाया जाता है और इसको बीज से भी ग्रो किया जाता है। इसके फूल भी कई रंगों में आते हैं। लाल, गुलाबी, पीले, सफ़ेद रंग के फूल इस प्लांट के ऊपर आते हैं। इस प्लांट को ज़्यादा धूप की ज़रूरत भी नहीं होती, ज़्यादा पानी की ज़रूरत भी नहीं होती, इसलिए इसको ब्राइट लाइट में रखें और इसका जो गमला है उसकी मिट्टी वेल ड्रेन रखिए, हल्की मॉइस्ट रखिए। आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है। विंटर सीजन में फूल देने वाला अगला प्लांट है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड के प्लांट को कटिंग से भी लगाया जाता है और इसे बीज से भी ग्रो किया जाता है। इस प्लांट के ऊपर पीले रंग के फूल आते हैं, नारंगी रंग के फूल आते हैं और जो मैरीगोल्ड के फूल होते हैं वो पूजा के लिए भी यूज होते हैं और इनकी जो फ्रेगरेंस होती है, फूलों की भी बहुत अच्छी खुशबू होती है और पत्तियों की खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। मैरीगोल्ड की पत्तियों को छूने से हमारे हाथों में भी खुशबू लग जाती है, इसकी इतनी अच्छी फ्रेगरेंस होती है। इस प्लांट को धूप की कमी भी नहीं होनी चाहिए, पानी की कमी भी नहीं होनी चाहिए। धूप वाली जगह पे मैरीगोल्ड के प्लांट को लगाना चाहिए। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है पिटूनिया। पिटूनिया के ऊपर भी कई रंगों के फूल खिलते हैं और इसके जो फूल होते हैं बहुत ही प्यारे प्यारे होते हैं, इनकी खुशबू भी बहुत अच्छी होती है। पिटूनिया के फूल कई रंगों में आते हैं, लाल, पीले, बैंगनी रंग के फूल इस प्लांट के ऊपर ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। ये बीज से आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है और 10 से 12 इंच के गमले में आसानी से लग जाता है।
सर्दियों के मौसम में फूल देने वाला अगला प्लांट है नेस्चूरियम। नेस्चूरियम के प्लांट को बीज से ग्रो किया जाता है। अक्टूबर महीने में इसके बीज लगा दिए जाते हैं। फरवरी मार्च में इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है और इस प्लांट के ऊपर लाल, पीले, नारंगी रंग के फूल खिलते हैं। नेक्स्ट फ्लावर प्लांट है कोरियोप्सिस। कोरियोप्सिस प्लांट के ऊपर भी कई रंगों के फूल खिलते हैं। इसमें लाल, पीले, नारंगी रंग के फूल खिलते हैं। अक्टूबर महीने में इसको बीज से ग्रो किया जाता है और फरवरी मार्च में जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है, इनके ऊपर भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाती है। कोरियोप्सिस लो मेंटेनेंस प्लांट है तो इसको अक्टूबर महीने में बीज से ग्रो कर लेना चाहिए।